नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे। चलिए दोस्तों, आज मैं साइंस के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि स्पीडी बुक से लिए गए हैं। दोस्तों, ये आपके किसी भी एग्जाम में अगर साइंस पूछी जाती है वहाँ के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। चलिए दोस्तों, इन प्रश्न को शुरू करते हैं। हमारा प्रश्न है आज, वायुमंडलीय दाब का मापक यंत्र तथा मात्रक है। दोस्तों, वायुमंडलीय दाब जो दाब जो मापते हैं वो बैरोमीटर में मापते हैं और इसका मात्रक जो है बार होता है। अगला है, मानव नेत्र की स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है 25 सेंटीमीटर। कैप्सूल का आवरण बना होता है स्टार्च का बना होता है। अंडे का आवरण बना होता है कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। मानव मस्तिष्क तथा सिर का अध्ययन से संबंधित शाखा है फ्रेनोलॉजी। डिहाइड्रेशन से प्रायः कमी होती है सोडियम क्लोराइड पदार्थ का। किसी वस्तु का भार अधिकतम होता है निर्वात में। कृत्रिम सिल्क कहलाता है रेयान। पौधों में जैव पदार्थों का वहन होता है फ्लोएम से। अश्रु गैस है क्लोरोएसिटोफिनोन। अतिचालक की प्रतिरोधकता होती है शून्य। डीएनए की खोज किया था वाटसन एवं क्रिक ने। आम का वैज्ञानिक नाम है मैंजीफेरा इंडिका। तंबाकू में विषैला पदार्थ होता है निकोटीन। रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा करने के लिए प्रयोग किया जाता है अमोनिया गैस का उपयोग करते हैं। वायुमंडलीय दाब बराबर होता है दस की घाते पाँच न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। दो समान समानांतर पदार्थ दर्प दो समांतर दर्प मतलब समानांतर दर्पण के बीच रखी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है अनंत में बनता है।
पेप्सिन प्रोटीन को बदल देता है पॉलीपेप्टाइड में। क्वाशियोरकर तथा मरास्मस की बीमारी होती है प्रोटीन की कमी से। डीएनए की इकाइयाँ कहलाती हैं न्यूक्लियोटाइड्स। किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का पाठ्यांक समान होता है? माइनस चालीस डिग्री से सेल्सियस पर, मतलब माइनस चालीस डिग्री। ट्यूबलाइट में कौन सी गैस भरी जाती है? मर्क्यूरिक ऑक्साइड व आर्गन। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए अगला प्रश्न, सबसे हल्की धातु कौन है? लिथियम। चावल को पॉलिश करने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? Vitamin B. प्याज तथा लहसुन में गंध किस तत्व के कारण होती है? पोटेशियम के कारण। किस पदार्थ को लगाने से रक्त का बहना रुक जाता है? फेरिक क्लोराइड। सबसे भारी धातु कौन है? ओस्मियम। डीटीओ का सामान्य नाम क्या है? भारी जल, या इसका अणुभार बीस होता है और इसे ड्यूटेरियम ऑक्साइड भी कहते हैं। पृथ्वी की भूप्रति पर भूप्रकृति पर सर्वाधिक कौन तत्व मिलता है? ऑक्सीजन। प्राकृतिक वर्ण के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? डार्विन ने। फोटोक्रोमिक कांच में क्या व्यवहृत होता है? Silver iodide. नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है? साइट्रिक अम्ल। कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? Vitamin C. स्याही के धब्बे को मिटाने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? ऑक्सैलिक अम्ल। फ्यूज तार किस पदार्थ के बने होते हैं? सीसा और टिन की मिश्र धातु के। खाना को ज़्यादा पकाने पर कौन सा अम्ल नष्ट हो जाता है? फॉलिक अम्ल। दूध में कौन अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल। गोइटर रोग का क्या कारण है? शरीर में आयोडो आयोडीन की कमी। एपीकल्चर का संबंध किस क्षेत्र से है? मधुमक्खी पालन।
सेरीकल्चर का संबंध किस क्षेत्र से है? रेशम उत्पादन। प्रोटीन का पाचन किस अंग से होता है? छोटी आंत से, आमाशय से। हीमोफीलिया किस का प्रकार का रोग है? अनुवांशिक। दूध का फटना, दूध से दही का बनना यह किस क्रिया से होता है? किण्वन के कारण। चलिए अगले प्रश्न पर। इंसुलिन की खोज किसने की? बैंटिंग एवं बेस्ट ने। पारसेक किस भौतिक राशि का मात्रक है? खगोलीय दूरी का। गाय के दूध का पीला रंग किसके कारण होता है? कैरोटीन के कारण। मलेरिया का परजीवी क्या होता है? प्लाज्मोडियम। विकास के उत्परिवर्तन के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? ह्यूगो डी व्रीज। धातुओं को वेल्डिंग के लिए किसका उपयोग होता है? एसिटिलीन गैस का। पॉलीथीन किसका बहुलक है? एथिलीन का। लोहे को जंग से बचाने के लिए किया जाता है जस्तीकरण। हैलोजनों में सर्वाधिक क्रियाशील होता है फ्लोरीन। गैलेना किस धातु का अयस्क है? सीसा। आंसू में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? लाइसोजाइम। आयोडीन की कमी से होने वाला घेंघा रोग किस ग्रंथि की वृद्धि होती है? थायराइड ग्रंथि। पीएच का निर्धारण किसने किया था? सोरेनसन ने। मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन है? ग्लूटियस मैक्सिमस। शरीर का घाव किस विटामिन से जल्दी भर जाता है? विटामिन सी के का ज, विटामिन सी से। फोटोग्राफी प्लेट पर किसकी कोटिंग की जाती है? Silver bromide. हैजा किस सूक्ष्म जीव द्वारा होता है? Vibrio cholerae. मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन है? महाधमनी। रक्त में गैसों का आदान प्रदान किस अंग से होता है? फेफड़े से। पृथ्वी की आयु का आकलन किस विधि द्वारा किया जाता है? यूरेनियम डेटिंग विधि द्वारा। दो, दोस्तों, वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।